नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है Vineet Sagar. Daily news analysis 10 September 2022। आज का सबसे इंपॉर्टेंट न्यूज़ है दोस्तों, North Korea makes nuclear policy irreversible. अब देखिए, एक नया लॉ पास हुआ है दोस्तों नॉर्थ कोरिया में। इस लॉ के हिसाब से नॉर्थ कोरिया को कोई भी फॉरेन कंट्री अटैक करेंगे या फिर थ्रेट पोस्ट करेंगे तो वो रिटालिएट करेंगे न्यूक्लियर अटैक से। मतलब अगर कोई कंट्री कन्वेंशनल अटैक्स भी करेंगे, मतलब नॉन न्यूक्लियर अटैक भी करेंगे, तभी नॉर्थ कोरिया जो है वापस न्यूक्लियर स्ट्राइक करेंगे। इस तरह ये पॉलिसी कहता है। तो इस पॉलिसी के बारे में हम आगे डिस्कस करेंगे। और कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है दोस्तों? One is India China to take up remaining LAC issues. देखिए, एलएसी में से डिसएंगेजमेंट शुरू हुआ है, काफ़ी सारे एरियाज में से डिसएंगेजमेंट ऑलरेडी कंप्लीट हुआ है। अब P fifteen Gogra hot spring area में हो रहा है। तो इसके बाद दूसरे रिमेनिंग एलएसी इश्यूज को भी टेकअप करेंगे। इस तरह इंडिया और चाइना की तरफ से स्टेटमेंट आया है, वो देखेंगे। फिर सुप्रीम कोर्ट बेल ग्रांट किया है केरला जर्नलिस्ट सिद्दीक कापन को। सिद्दीक कापन एक केरला जर्नलिस्ट है दोस्तों। ये दो साल से उत्तर प्रदेश में जेल में बंद था। बेसिकली हथरास केस से रिलेटेड इनको यूएपीए के अंडर अरेस्ट किया था। तो इस न्यूज़ को हम डिस्कस करेंगे। फिर देखिए, Supreme Court takes up pleas against places of worship act. देखिए, प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट 1991 के अगेंस्ट काफी सारे पिटिशंस पहुंचा था सुप्रीम कोर्ट में। तो सुप्रीम कोर्ट ने अभी ये डिसाइड किया है इन प्लीज को टेकअप करेंगे, तो ये देखेंगे। फिर central government export of broken rice को बैन किया है क्योंकि डोमेस्टिक डिमांड ज्यादा हुआ है दोस्तों। देखिए, हमारे देश में ब्रोकन राइस को मेनली दो पर्पस के लिए यूज करते हैं, एक है एथेनॉल प्रोडक्शन के लिए, दूसरा एज ए एनिमल फीड। तो डोमेस्टिक डिमांड ज्यादा हुआ है इसलिए एक्सपोर्ट को बैन किया है, तो ये देखेंगे, this is an important article. फिर प्रेसिडेंट मुर्मू साहब ने लॉन्च किया है एंटी टीबी कैंपेन, तो ये देखेंगे। फिर नॉर्थ कोरिया वाला न्यूज तो मैंने आपको बता दिया। सबसे पहले word of the day, oh feelings of respect and either fear और एडमिरेशन। देखिए, एक होता है आप किसी को रेस्पेक्ट करना कि आप उनसे इंप्रेस हो गया, उनकी एक्टिविटी से इंप्रेस हो गया, आपका रेस्पेक्ट है। दूसरा होता है डर से रेस्पेक्ट करना, जैसे कि किसी से आपको डर लगता है तो आने से आप ऑटोमेटिकली खड़ा हो जाता है, रेस्पेक्ट देते हैं, है कि नहीं। तो इसे या फिर इस फीलिंग्स को ऑ बोलते हैं। तो आगे जाने से पहले लेक्चर पर लाइक का बटन, चैनल को अब तक शेयर एंड सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर लीजिएगा। हमें सपोर्ट करने के लिए आप सुपर thanks का ऑप्शन यूज कर सकते हो। शुरुआत करते दोस्तों, सबसे पहला news, India China to take up remaining LAC issues. GS paper three, security challenges in border areas में ये न्यूज आपको काम आएगा। वैसे हमने कल आपको बताया था इंडिया और चाइना ने ये अनाउंस किया है कि लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल में जितने ट्रूप्स डिप्लॉयड है उन्हें विड्रॉ करेंगे, बेसिकली डिसएंगेजमेंट होगा। तो ऑलरेडी कई सारे मेजर एरियाज में से डिसएंगेजमेंट हो चुका है, like Galwan valley, north and south of Pangong lake, P P seventeen A in hot springs area, etcetera etcetera. तो लेटेस्ट डिसएंगेजमेंट चल रहा है patrolling point 15 in Gogra hot springs areas में से। तो ये मंडे तक खत्म हो जाएगा, इस तरह मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स ने बोला है। वैसे मेजर लोकेशन एक बार मैं आपको दिखा देता हूं दोस्तों। ये जो दिख रहा है गैलवन वैली, जहां पे पेट्रोलिंग पॉइंट 14 है, फिर उसके साउथ ईस्ट डायरेक्शन में हॉट स्प्रिंग पीपी 15 आपको दिख रहा है। यहाँ से अभी लेटेस्ट डिसएंगेजमेंट चल रहा है। उसके नीचे आपको पैंगोंग त्सो लेक दिख रहा है, ठीक है। तो ये सारी इंपॉर्टेंट एरिया से एक बार ध्यान दीजिएगा। नाउ चाइना ने बोला है दोस्तों, ये जो डिसएंगेजमेंट हो रहा है it is a positive development, but at the same time China ने ये बोला है it would not accept India's demand to restore the status quo prior to China's transgressions, saying the status quo of April 2020 was created by India's illegal crossing of line of actual control. China का कहना यह है कि India line of actual control area को इलीगली क्रॉस किया था, इस वजह से ये सारे प्रॉब्लम्स हुआ था। तो हम चाइना ट्रांसग्रेशन से पहले जो स्टेटस को था उसे कभी भी एक्सेप्ट नहीं करेंगे। वैसे ये समझने के लिए थोड़ा सा हिस्ट्री आपको समझना पड़ेगा दोस्तों। आपको पता होगा ये जो एरिया दिख रहा है, this is the territory occupied by China in 1962 war. वैसे आपने चाइना 1959 एलएसी क्लेम के बारे में सुना होगा दोस्तों। चाइना के हिसाब से ये जो ऑरेंज लाइन आपको दिख रहा है दोस्तों, ये है चाइना 1959 एलएसी क्लेम। ये जो एलएसी क्लेम की हिस्ट्री 1914 शिमला कन्वेंशन से है दोस्तों। 1914 शिमला कन्वेंशन बेसिकली ब्रिटिश इंडिया और तिब्बत के बीच में हुआ था। बेसिकली उनके बीच में बाउंड्री को डिमार्केट किया था, रफली डिमार्केट किया था। और चाइना का क्लेम यह है, चाइना जब से तिब्बत को अनेक्स किया है तो चाइना का क्लेम यह है, ये जो ऑरेंज लाइन आपको दिख रहा है ना दोस्तों, इधर तक चाइनीज टेरिटरी है जो इंडिया ने कभी भी एक्सेप्ट नहीं किया है। वैसे 1962 में जब चाइनीज वार हुआ था, बेसिकली इंडो चाइना वार जब हुआ था, तो चाइना ये जो लाइन है ना इधर तक पहुंच गए थे, इससे आगे नहीं पहुंचे थे। तो चाइना के हिसाब से ये लाइन तक बेसिकली क्या है, उनका एरिया है। वैसे लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल कहां पे है, इधर आपको दिख रहा है। लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के 20 किलोमीटर उस साइड और इस साइड बेसिकली अनआर्म्ड पेट्रोलिंग कर सकता है दोनों कंट्रीज जो है, बेसिकली कोई आर्म्स कैरी नहीं कर सकते। तो बेसिकली चाइना ने, बेसिकली चाइनीज फोर्सेस ने इस एरिया को क्रॉस किया था, पैंगोंग त्सो लेक का जो फिंगर 4 तक वो पहुंच गए थे, है कि नहीं। फिंगर 1 से लेके फिंगर 8 तक एरिया है, तो फिंगर 4 तक शायद वो पहुंच गए थे। ये सब के बारे में हमने पहले डिस्कस किया है दोस्तों, इसलिए मैं ज्यादा डीप नहीं जा रहा हूं। वैसे दोस्तों आपको एक चीज ध्यान रखना है, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल में अलग-अलग फॉरवर्ड एरियाज में इंडियन और चाइनीज ट्रूप्स डिप्लॉयड है। उसमें से केवल पेट्रोलिंग पॉइंट 15 में से डिसएंगेजमेंट हो रहा है। इससे पहले Galwan valley, north and south of Pangong lake, PP seventeen A in hot springs, इधर से भी डिसएंगेजमेंट हो चुका है। पर अभी भी कई सारे फॉरवर्ड एरियाज ऐसा है दोस्तों जहां पे इंडियन और चाइनीज ट्रूप्स डिप्लॉयड है, जैसे कि मेजर फ्रिक्शन एरिया से डेमचोक एंड डेप्सांग प्लेन्स। अब ये डेमचोक एंड डेप्सांग प्लेन्स का भी लोकेशन मैं आपको दिखा देता हूं दोस्तों। इधर एकदम नॉर्थ एंड साइड में दौलत बेग ओल्डी के आसपास है दोस्तों डेमचोक एंड डेप्सांग प्लेन्स। इधर अभी भी कम से कम 50,000 ट्रूप्स डिप्लॉयड है दोनों साइड्स में से।
तो अभी चाइना की तरफ से ऐसा स्टेटमेंट आया है कि वो कभी भी स्टेटस को को मेंटेन नहीं करेंगे। स्टेटस को मतलब जैसे पहले था वैसे वो मेंटेन नहीं करेंगे। तो ऐसा लग रहा है कि ये डेमचोक एंड डेपसांग एरियाज में से जो डिसएंगेजमेंट है उसके लिए और टाइम लग सकता है। वैसे इंडिया ने ये बहुत पहले से क्लियर किया है, जब तक line of actual control areas में से कंप्लीट डिसएंगेजमेंट नहीं होगा तब तक इंडिया चाइना रिलेशंस नॉर्मल सी में नहीं आ सकता। वैसे अभी ये जो डिसएंगेजमेंट चल रहा है दोस्तों, इसका एक इंपॉर्टेंस ये है, shortly Shanghai cooperation organisation summit होने वाला है समरकंद उज्बेकिस्तान में। वैसे 2019 नवंबर में last time Indian prime minister और चाइनीज प्रेसिडेंट पर्सनली मिले थे, बात किए थे। इसके बाद अभी तक जब से ये 2 ईयर लॉन्ग एलएसी क्राइसिस वगैरह चल रहा है तब भी दोनों लीडर्स ने बात नहीं किया था। तो हो सकता है शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन समिट जब होगा दोनों एलएसी क्राइसिस के बारे में बात करेंगे। और एक मीटिंग आ रहा है दोस्तों जी ट्वेंटी का इंडोनेशिया में नवंबर में, तभी इंडिया और चाइना लीडर्स के बीच में मुलाकात हो सकता है। वैसे शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन के मेंबर्स कौन-कौन है दोस्तों? रशिया, चाइना, इंडिया, पाकिस्तान, इतना आपको ध्यान रखना है। और पांच जो सेंट्रल एशियन कंट्रीज है उसमें से तुर्कमेनिस्तान को छोड़ के चार कंट्रीज एससीओ में मेंबर्स है। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए तुर्कमेनिस्तान एससीओ के मेंबर क्यों नहीं है, हमने पहले भी इस बारे में डिस्कस किया है। वैसे ईरान को भी ऐड करने वाला है एससीओ में, हो सकता है ये जो समिट होगा इसमें ईरान को ऑफिशियली ऐड करेंगे शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन में। अब दोस्तों एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। इंडिया और चाइना के बीच में लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल से रिलेटेड क्या-क्या एग्जिस्टिंग एग्रीमेंट्स हैं। Number 1 is 1993 agreement on maintenance of peace and tranquility. Second is the 1996 agreement on confidence building measures, that is CBMs in the military field. Third is 2005 protocol on implementation of CBMs. And fourth is 2005 agreement on political parameters and guiding principles for settlement of the India-China boundary question. Mains के आंसर राइटिंग में या फिर कोई एसे राइटिंग में इस तरह के पॉइंट्स अगर आप लिखोगे तो आपको ज्यादा मार्क्स मिलेगा। अगला है Supreme Court grants bail to Kerala journalist Siddique Kappan. GS paper 2 Indian judiciary fundamental rights में ये न्यूज आपको काम आएगा। करीब 2 साल पहले हाथरस केस हुआ था, आपको याद होगा दोस्तों। 19 ईयर ओल्ड दलित वुमेन को गैंगरेप किया गया, followed by her death by 4 upper caste men. तो इस केस को कवर करने के लिए केरला से एक जर्नलिस्ट पहुंचा था सिद्दीक कापन, पर यूपी पुलिस ने इन्हें अरेस्ट किया था under unlawful activities prevention act, that is UAPA. वैसे यूपी पुलिस का कहना यह था सिद्दीक कापन की वजह से वायलेंस इंसाइट हो सकता था। वो बेसिकली पब्लिक ऑर्डर को डिस्टर्ब करने के लिए उस इशू को एक बहुत बड़ा इशू बना के लोगों के बीच में वायलेंस इंसाइट करने के लिए सिद्दीक कापन पहुंचा था। ये बोल के अनलॉफुल एक्टिविटीज प्रिवेंशन एक्ट के अंडर इन्हें अरेस्ट किया था। पिछले 2 साल से ये जेल में बंद था, कई बार कोर्ट में गया है पर कोर्ट सिद्दीक कापन का बेल को डिले करता रहा। फाइनली सुप्रीम कोर्ट में पहुंच गया तो सुप्रीम कोर्ट इन्हें अभी कंडीशनल बेल अप्रूव किया है। कंडीशनल बेल क्या होता है मैं आपको आगे बताऊंगा। सुप्रीम कोर्ट ने बोला है every person has a right to free expression. तो basically right to free expression वाला जो फंडामेंटल राइट को एम्फेसाइज किया है सुप्रीम कोर्ट ने इधर। कंडीशनल बेल मतलब क्या होता है? बेसिकली कई सारे कंडीशंस के बेसिस पर इन्हें बेल अप्रूव किया है। क्या-क्या कंडीशंस है? सबसे पहली बात तो इन्हें अगले छह हफ्तों के लिए दिल्ली में ही रहना पड़ेगा और लोकल पुलिस स्टेशन में हर मंडे को रिपोर्ट करना पड़ेगा। छह हफ्तों के बाद अपना native place Malappuram district in Kerala वो जा सकते हैं, पर उधर भी लोकल पुलिस स्टेशन में हर मंडे को अपना प्रेजेंस रिपोर्ट करना पड़ेगा। इन्वेस्टिगेशन एजेंसी को अपना पासपोर्ट देना पड़ेगा। बेसिकली इंडिया छोड़ के वो बाहर नहीं जा सकते जब तक ट्रायल कंप्लीट नहीं होता है। अब देखिए दोस्तों, सीधी सी बात है, एक तो सुप्रीम कोर्ट ने इधर फंडामेंटल राइट ऑफ एक्सप्रेशन को जोर दिया है, एट द सेम टाइम ये जो जर्नलिस्ट है पिछले दो साल से जेल में बंद था। सुप्रीम कोर्ट के हिसाब से दिस इज इनजस्टिस। पिछले दो साल से इन्वेस्टिगेशन चल रहा है, यूपी पुलिस इन्वेस्टिगेशन खत्म नहीं कर पा रहा है। अब आप बोलोगे इसी चक्कर में वो पांच छह साल जेल में बंद रहेगा, ये गलत है ना। तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला ये ठीक नहीं है। जब यूपी पुलिस से पूछा गया आपको और कितना दिन चाहिए, तो उन्होंने बोला जल्दी खत्म हो जाएगा। तो सुप्रीम कोर्ट ने बोला ये जल्दी जल्दी बहुत हो गया, अब इनको हम बेल दे रहा है। सुप्रीम कोर्ट ने यह भी बोला दोस्तों, हो सकता है उस दिन सिद्दीक कापन उधर गया होगा विक्टिम को जस्टिस दिलाने के लिए, ये तो अच्छी बात है, सबको करना चाहिए। पर ठीक है, यूपी पुलिस का जो एलिगेशन है उसे भी सुप्रीम कोर्ट ने माना है, पर दो साल से जो सिद्दीक कापन को जेल में बंद करके रखा है, this is violation of fundamental right. वैसे यूपी पुलिस का एलिगेशन ये भी था दोस्तों, ये जो सिद्दीक कापन है terror gang Popular Front of India का एजेंट है। पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया के बारे में अगर आपको मालूम नहीं है, ये भी एक बैंड आउटफिट है और एलिगेशन से है पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया का कनेक्शन से Students Islamic Movement of India से सिमी, जो और एक बैंड आउटफिट है। तो ठीक है, आई होप आपको पूरा बैकग्राउंड समझ में आया होगा। इन्वेस्टिगेशन तो चलता रहेगा, पुलिस को ये प्रूव करना होगा कि उस दिन सिद्दीक कापन का कुछ हिडन इंटेंशंस थे हाथरस जाने का, नहीं तो ये केस वैलिड नहीं रहेगा। अगला है SC takes up pleas against Places of Worship Act. GS paper two Indian judiciary religious issues में न्यूज आपको काम आएगा। देखिए सबसे पहले एक बात बताऊं, प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट 1991 के मेजर प्रोविजंस के बारे में दो तीन वीडियोस चैनल में अवेलेबल है, आप Harshit Dwivedi नाम के साथ सर्च कर सकते हो। वैसे मैं आपको बता देता हूं प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट 1971 के मेजर प्रोविजंस क्या है। अगस्त 15 1947 में जितने रिलीजियस प्लेसेस थे इंडिया में, उनकी आइडेंटिटी एंड कैरेक्टर को प्रोटेक्ट करता है places of worship act of 1991।
इसका मतलब यह है, अगर अगस्त 15 1947 को एक रिलीजियस प्लेस मस्जिद था तो वो मस्जिद ही रहेंगे, मंदिर था तो वो मंदिर ही रहेंगे, चर्च था तो वो चर्च ही रहेंगे। समझ गए आप? आप मुझे पूछोगे तो राम जन्मभूमि का क्या है? देखिए दोस्तों, राम जन्मभूमि वाला जो केस था काफी कंट्रोवर्शियल केस था ना, इसलिए ऐसा है ये जो प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट 1991 राम जन्मभूमि के लिए एप्लीकेबल नहीं है, इस तरह सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट हुआ था। समझ गए आप? केवल राम जन्मभूमि जो अयोध्या डिस्प्यूट है उस रिलीजियस प्लेस को प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट 1991 के परव्यू से अलग किया है। पर देखिए दोस्तों, इसके बावजूद कई सारे रिलीजियस प्लेसेस इन इंडिया के ऊपर क्लेम्स रहा है। जैसे कि आपने रिसेंट ज्ञानवापी मस्जिद केस के बारे में सुना होगा, क्लेम यह है कि वो पहले मंदिर था करके, पर आपको पता होगा ज्ञानवापी मस्जिद जो है places of worship act of 1991 के परव्यू में आता है, है कि नहीं, प्रोटेक्शन मिला हुआ है। तो प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट के अगेंस्ट काफी सारे पिटिशंस सुप्रीम कोर्ट में पहुँचा था। अब सुप्रीम कोर्ट ने यह डिसाइड किया है इन पिटिशंस को एक्सेप्ट करने के लिए। बेसिकली सुप्रीम कोर्ट में हियरिंग शुरू होगा। सो ये bench led by Chief Justice of India U U Lalit said the petitions would be listed before an appropriate three जज bench of the apex court. तो देखिए एक थ्री जज बेंच बैठेंगे इस केसेस को या फिर पिटिशंस को देखने के लिए। तो काफी सारे पिटिशंस आया है दोस्तों इस एक्ट को चैलेंज करके। सभी में एक मेजर पॉइंट यह है दोस्तों, places of worship act of 1991 illegally bar किया है Hindus, Jains, Buddhist and Sikhs को कोर्ट्स अप्रोच करने से अपने रिलीजियस प्लेसेस को रिक्लेम करने के लिए, जिसे फंडामेंटलिस्ट बारबेरिक इन्वेडर्स ने इन्वेड किया था और एनक्रोच किया था। और एक इंपॉर्टेंट पॉइंट यह है दोस्तों, प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट में सेक्शन 234 कुछ फंडामेंटल राइट्स को वायलेट करते हैं, जैसे कि right to pray, practice and propagate religion under article 25, right to manage, maintain, administer places of worship pilgrimage under Article 26, right to conserve culture Article 29, and also contrary to state's duty to protect historic places Article 49 and preserve religious cultural heritage Article 51A. Article 49 and Article 51 ये क्या है? Directive principles of state policy है। और बाकी आर्टिकल 25, 26 एंड 29 फंडामेंटल राइट्स है जिसमें रिलीजन के बारे में लिखा हुआ है दोस्तों। आपको पता होगा आर्टिकल 25 में right to pray, practice and propagate religion है। अगर हिंदूज, मुस्लिम, सिख्स, जैन्स को मना करेंगे कोर्ट्स अप्रोच करने से अपने पुराने रिलीजियस प्लेसेस रिक्लेम करने के लिए, तो इसका एक इंटरप्रिटेशन हो सकता है आर्टिकल 25 का वायलेशन हो रहा है। फिर देखिए right to manage maintain administer places of worship pilgrimage, मतलब अपने ही जगहों को, पुराने जगहों को वर्शिप करने का, एडमिनिस्टर करने का जो राइट है वो भी वायलेट हो रहा है। फिर देखिए अपना कल्चर कंसर्व करने का राइट वायलेट हो रहा है। फिर directive principles of state policy, मतलब स्टेट की ड्यूटी है हिस्टोरिक प्लेसेस को प्रोटेक्ट करना, फिर रिलीजियस कल्चरल हेरिटेज को प्रिसर्व करना, इसका भी वायलेशन हो रहा है। तो ये सारे इंटरप्रिटेशन है दोस्तों, ये तो थ्री जज बेंच के ऊपर होगा किस तरह वो इस इंटरप्रिटेशंस को एक्सेप्ट करते हैं या नहीं। और एक पिटीशन ये कह रहा है दोस्तों, प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट 1991 illegal and barbarous action of invaders को वैलिडेट कर रहा है। मतलब सालों पहले जो मुस्लिम इन्वेडर्स ने इंडिया में हिंदू, जैन, सिख इन सब के रिलीजियस प्लेसेस को जो तोड़ा था, लूटा था, उनके एक्शंस को वैलिडेट कर रहा है प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट 1991। और एक पिटीशन ये कह रहा है दोस्तों, जितने मस्जिद है वो legally owned and virgin land में कंस्ट्रक्ट होना चाहिए and temples religious character does not change after demolition of roof, walls, pillars, foundation and even offering namaz. देखिए कोई भी एक रिलीजियस प्लेस का, चाहे वो टेम्पल हो, मोनास्ट्री हो, जो भी हो, उनके दीवार तोड़ने से, फाउंडेशन डिस्ट्रॉय करने से उस रिलीजियस प्लेस का कैरेक्टर चेंज नहीं होता है, या फिर नमाज ऑफर करने से उस पर्टिकुलर रिलीजियस प्लेस का जो कैरेक्टर है वो चेंज नहीं होता है। तो ये सारे पिटीशन है दोस्तों, इन पिटीशंस की वैलिडिटी क्या है, जेन्युइनिटी क्या है, ये सब कोर्ट डिसाइड करेंगे। वैसे मैंने आपको इधर बोला था, ये जो पिटीशन है ये इन सारे फंडामेंटल राइट्स को जो कोट किया है ना, इसमें इंटरप्रिटेशन है। इंटरप्रिटेशन का मतलब क्या होता है? मतलब एक एक राइट या लॉ का अलग अलग मतलब निकालना। मतलब right to pray, practice and propagate religion जो लिखा है आर्टिकल 25 में, इसका मतलब ये भी है कि हमारे जो पुराने रिलीजियस प्लेसेस है उसमें प्रे करने का, वर्शिप करने का राइट है हमारे पास। आप आर्टिकल 25 में जो लिखा है उसका मतलब वो भी है क्या, वो कोर्ट डिसाइड करेंगे। यही होता है ना कोर्ट में, बेसिकली अलग-अलग इंटरप्रिटेशंस की जो जेन्युइनिटी है, वैलिडिटी है, वैलिडिटी है उसे चेक करते हैं। तो वैसे ही आर्टिकल 26 देखिए, right to manage, maintain, administer places of worship, pilgrimage. अब इस आर्टिकल 26 में लिखा है कि आपके पास राइट है कि प्लेसेस ऑफ वर्शिप को मैनेज करने का, एडमिनिस्टर करने का। अब इस प्लेसेस ऑफ वर्शिप में पुराने प्लेसेस जिसे कन्वर्ट किया है वो भी इंक्लूड होगा या नहीं होगा, ये तो कोर्ट डिसाइड करेंगे। समझ गए ना? तो इसी तरह इंटरप्रिटेशन होता है दोस्तों एक एक राइट का कोर्ट्स में। अगला है centre bans export of broken rice due to domestic demand. GS paper 2, government policies and interventions, food security, ये सब में न्यूज़ आपको काम आएगा। देखिए central government export of broken rice को बैन किया है दोस्तों अभी के लिए। वैसे ब्रोकन राइस जो है इंडिया में मोस्टली यूज होता है as an animal feed, basically as a fodder use करते हैं and as a component for ethanol production. Ethanol production मतलब क्या है? देखिए आपको पता होना चाहिए कि इंडिया में अभी के हिसाब से 9.45% एथेनॉल ब्लेंड करता है पेट्रोल में। जितना ज्यादा आप एथेनॉल ब्लेंड करोगे पेट्रोल के साथ उतना कम पेट्रोल का कंजप्शन होगा ना। तो आज के हिसाब से करीब 85% ऑफ क्रूड ऑयल रिक्वायरमेंट्स जो है हम बाहर से इंपोर्ट करते हैं। तो जितना ज्यादा हम एथेनॉल ब्लेंड करेंगे उतना कम हमें बाहर से क्रूड ऑयल इंपोर्ट करना होगा। वैसे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का प्लान है नवंबर 2022 तक 10% एथेनॉल ब्लेंडिंग टारगेट को अचीव करने का और 2025 तक 20% ब्लेंडिंग टारगेट अचीव करना है। और ये एथेनॉल किससे प्रोड्यूस होता है दोस्तों? एक तो आप शुगर केन से प्रोड्यूस कर सकता है, दूसरा ग्रेन से भी प्रोड्यूस कर सकता है। तो ये जो ब्रोकन राइस है ये एथेनॉल प्रोडक्शन के लिए भी यूज करते हैं। तो अभी हमें ब्रोकन राइस की जरूरत है, एक तो एनिमल फीड है, दूसरा कंपोनेंट फॉर एथेनॉल प्रोडक्शन है। इसलिए सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक्सपोर्ट ऑफ ब्रोकन राइस को अभी के लिए बैन किया है। अगर आप अप्रैल 2022 से अगस्त 2022 तक कंपेयर करोगे, मतलब पिछले पांच महीने में एक्सपोर्ट ऑफ ब्रोकन राइस 4178% इंक्रीज हुआ है। तो secretary department of food and public distribution mister Sudhanshu Pandey साहब ने यह बोला है, एक तो ब्रोकन राइस हमें एथेनॉल ब्लेंडिंग प्रोग्राम के लिए चाहिए, दूसरा एनिमल फीडस्टॉक के लिए चाहिए। ऊपर से इस बार खरीफ सीजन में area and production of paddy में शॉर्टफॉल देखने को मिला 6% का, तो हमारा प्रोडक्शन कम हो गया है। इस वक्त हम ज्यादा ब्रोकन राइस को एक्सपोर्ट करेंगे फिर हमारे लिए नहीं बचेंगे, बेसिकली डोमेस्टिक डिमांड पूरा नहीं कर पाएगा। और देखिए करंट एथेनॉल सीजन ईयर में 36 करोड़ लीटर्स ऑफ एथेनॉल सप्लाई करना था डिस्टिलरीज को, पर low availability of broken rice की वजह से केवल 16.36 करोड़ लीटर्स सप्लाई कर पाए वो, तो बेसिकली 50% भी सप्लाई नहीं कर पाया। तो हमारा एक्सपोर्ट्स इधर ज्यादा हो रहा है, डोमेस्टिक पर्पस के लिए ब्रोकन राइस की अवेलेबिलिटी नहीं है। ऊपर से देखिए ब्रोकन राइस का जो डोमेस्टिक प्राइस है वो भी इंक्रीज हुआ है। ओपन मार्केट में 16 रुपीस पर किलो था, अब ये 22 रुपीस पर किलो हो गया है। इसका मेन रीजन क्या है? अवेलेबिलिटी नहीं है। ये सबके अलावा अगर आप देखोगे आजकल इंडिया में डोमेस्टिक राइस का प्राइसेस भी इंक्रीज हुआ है दोस्तों। इसका रीजन ये है, एक तो लो प्रोडक्शन फोरकास्ट है, दूसरा इंडिया का export of non basmati rice जो है वो इंक्रीज हुआ है। कितना? 11% इंक्रीज हुआ है। डोमेस्टिक कंजप्शन के लिए राइस की अवेलेबिलिटी नहीं है। पर देखिए दोस्तों, सेंट्रल गवर्नमेंट केवल ब्रोकन राइस से रिलेटेड पॉलिसी लिया है, basically export of broken rice को बैन किया है, बट अभी भी export of parboiled rice, basmati rice से रिलेटेड कोई पॉलिसी चेंज नहीं हुआ है। इसका रीजन यह है दोस्तों, ज्यादा एक्सपोर्ट होने से फार्मर्स का जो है गुड रेम्यूनरेटिव प्राइसेस मिल जाएगा। एक्सपोर्ट कम होने से, डोमेस्टिक कंजप्शन के लिए ज्यादा राइस यूज करने से फार्मर्स को इतना अच्छा प्राइसेस मिलने का चांसेस नहीं है।
अगला है make anti TB campaign a mass movement, President Murmu. GS paper 2, government policies and interventions and health में न्यूज आपको काम आएगा। President of India Draupadi Murmu ने वर्चुअली लॉन्च किया है प्रधानमंत्री टीबी मुक्त भारत अभियान ऑन फ्राइडे। इस ओकेशन में प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया ने ये बोला है, it is the duty of all citizens to give high priority to anti tuberculosis campaign and make it a mass movement. तो एंटी ट्यूबरकुलोसिस कैंपेन को हाई प्रायोरिटी देना चाहिए, एक मास मूवमेंट बनाना है दोस्तों। ट्यूबरकुलोसिस को कंप्लीटली एराडिकेट करने का एक कैंपेन है प्रधानमंत्री टीबी मुक्त भारत अभियान। वैसे इंडिया में जितने और इन्फेक्शियस डिसीजेस है, इस पे लार्जेस्ट नंबर ऑफ डेथ जो है दोस्तों ट्यूबरकुलोसिस की वजह से होता है। वैसे वर्ल्ड पॉपुलेशन का करीब 20% इंडिया में है, पर टोटल टीबी पेशेंट्स का डाटा अगर आप देखोगे मोर देन 25% इंडिया में है। This is a matter of concern. And most of the TB affected people जो है they came from the poor sections of society. तो जो सबसे वल्नरेबल सेक्शन है दोस्तों, पुअर सेक्शन है, उन्हीं में से सबसे ज्यादा टीबी केसेस रिपोर्ट होता है। United Nations sustainable development goals के बारे में आपको पता होगा, टोटल 17 सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स है। उसमें एक गोल है दोस्तों, टीबी को एराडिकेट करना है 2030 तक। पर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इस टारगेट को प्रीपोन किया है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने यह कमिट किया है 2025 तक हम टीबी को कंप्लीटली एराडिकेट करेंगे। तो प्रधानमंत्री टीबी मुक्त भारत अभियान का मेजर ऑब्जेक्टिव यह है दोस्तों कि 2025 तक ट्यूबरकुलोसिस केसेस को कंप्लीटली एराडिकेट करना है। तो ट्यूबरकुलोसिस होता है एक बैक्टीरियम की वजह से, mycobacterium tuberculosis. Mycobacterium tuberculosis mycobacteria के फैमिली से बिलोंग करते हैं एंड इस फैमिली में करीब 200 मेंबर्स हैं। एंड यही mycobacteria diseases like TB and leprosy cause करते हैं दोस्तों ह्यूमंस में, और वाइड रेंज ऑफ एनिमल्स को भी इन्फेक्ट करते हैं। ह्यूमंस में टीबी जो है लंग्स को अफेक्ट करते हैं दोस्तों commonly, but it can also affect other organs also. जब लंग्स को टीबी अफेक्ट करते हैं इसे पल्मोनरी टीबी बोलते हैं, जब अदर ऑर्गन्स को अफेक्ट करते हैं इसे एक्स्ट्रा पल्मोनरी टीबी बोलते हैं। वैसे टीबी एक एंशिएंट डिसीज है दोस्तों, 3000 बीसी में भी ट्यूबरकुलोसिस केसेस डॉक्यूमेंट हुआ था एंशिएंट इजिप्ट में, पर टीबी एक ट्रीटेबल एंड क्यूरेबल डिसीज। अगला है North Korea makes nuclear policy irreversible with new law. GS paper 2 international relations में न्यूज आपको काम आएगा। नॉर्थ कोरिया ने एक नया लॉ पास किया है दोस्तों, declaring its readiness to launch preventive nuclear strikes including in the face of conventional attacks. तो बात यह है दोस्तों, अगर नॉर्थ कोरिया को कोई भी फॉरेन कंट्री अटैक करेंगे, भले वो कन्वेंशनल अटैक है या न्यूक्लियर अटैक है, वो रिटेलिएट करेंगे न्यूक्लियर अटैक से। कन्वेंशनल अटैक मतलब क्या होता है? बेसिकली जो नॉन न्यूक्लियर वेपन अटैक है उसे आप कन्वेंशनल अटैक बोल सकते हो।
North Korea को आप कैसे भी अटैक करो, अटैक करोगे वो वापस रिटेलिएट करेंगे, न्यूक्लियर स्ट्राइक होगा। And the announcement comes at a time of heightened tension between North and South Korea. देखिए North Korea and South Korea के बीच में जो टेंशन है वो आजकल ज्यादा हो गया है दोस्तों। And the newly enacted law says North Korea can carry out a preventive nuclear strike automatically and immediately to destroy the hostile forces when a foreign country poses an imminent threat to Pyongyang. अब देखिए दोस्तों, अगर नॉर्थ कोरिया को ये लग रहा है कि एक फॉरेन कंट्री उनके ऊपर थ्रेट फेस कर रहा है और वो कंट्री हमें अटैक कर सकता है, इस केस में भी वो न्यूक्लियर अटैक करेंगे। तो ये सारे प्रोविजन है दोस्तों इस ड्रैकोनियन लॉ में। तो नॉर्थ कोरिया पिछले कुछ सालों से काफी सारे मिसाइल टेस्टिंग्स कंडक्ट कर रहा है दोस्तों। कौन-कौन से मिसाइल्स उन्होंने टेस्ट किया है वो भी हम देखेंगे। The most recent Hwasong 15 missile is believed to have a range of 13,000 kilometer, putting all of the continental US in its sights. आप देखिए दोस्तों, लेटेस्ट इन्होंने Hwasong 15 करके एक मिसाइल टेस्ट किया है विद ए न्यूक्लियर वारहेड। इसका रेंज है 13,000 किलोमीटर, मतलब पूरे प्लैनेट को वो कवर करेंगे। Basically United States of America को तो ईजिली कवर करेंगे अगर ज्यादा वो नॉर्थ कोरिया को परेशान करेंगे तो। वैसे अक्टूबर 2020 में North Korea one of the ballistic missile unveil किया था ह्वासोंग 17। तो बेसिकली आप ये ह्वासोंग ध्यान दीजिएगा दोस्तों, ह्वासोंग नाम का कई सारे मिसाइल्स है नॉर्थ कोरिया के पास। नाउ ह्वासोंग 17 का रेंज है 15,000 kilometre and it could deliver a nuclear warhead to anywhere in the United States of America. ठीक है, इस तरह कई सारे वेपन्स है दोस्तों नॉर्थ कोरिया के पास, पर नॉर्थ कोरिया ऑफिशियली एक न्यूक्लियर स्टेट नहीं है, ये बात आपको मालूम होगा, पर नॉर्थ कोरिया के पास न्यूक्लियर वेपन्स है, इसमें कोई डाउट नहीं है। ठीक है, देखिए नॉर्थ कोरिया के नॉर्थर्न साइड में बेसिकली इनके टेस्ट साइट्स है। नाउ किम जोंग उन के अंडर ये जो नंबर ऑफ मिसाइल टेस्ट है वो इंक्रीज हुआ है दोस्तों। इनसे पहले किम जोंग इल था, उनके टाइम पे देखिए मिसाइल टेस्ट इतना ही था, पर किम जोंग उन जब से प्रीमियर बना है मिसाइल टेस्ट किस तरह इंक्रीज हुआ है आप इधर देख सकते हो। ठीक है, नाउ इंपॉर्टेंट मिसाइल्स भी इधर लिखा हुआ है। नोडोंग का 1500 किलोमीटर रेंज है, Pukguksong 3 1900 kilometre, Pukguksong 2 2000 kilometre, Musudan 4000 kilometre, Hwasong 14 10,400, Hwasong 15 13,000, Hwasong 17 50,000 plus kilometre range है दोस्तों। वैसे नॉर्थ कोरिया का मैप भी देखिए दोस्तों, दो कंट्रीज के साथ अपना बॉर्डर शेयर करता है, चाइना नॉर्थ हैंड साइड में, साउथ हैंड साइड में साउथ कोरिया है। ये जो दिख रहा है साउथ कोरिया और नॉर्थ कोरिया के बीच में जो डीमिलिटराइज्ड जोन है, इसका नाम क्या है आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए। तो दोस्तों दैट्स इट, आई होप आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। लेक्चर की पीडीएफ एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइडेड है। Thank you for watching, bye bye, have a nice.